नमस्कार, मैं हितेश गोस्वामी हार्दिक स्वागत करता हूं आपका Education India में एक बार फिर से। तो महाराष्ट्र सरकार में इतने दिनों से एक संकट था, ये संकट था सरकार जाने का, ये संकट था उद्धव ठाकरे का मुख्यमंत्री पद से बर्खास्त होने का, क्योंकि राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी, ऐसा लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के साथ मिल चुके और एक नया सियासी खेल इन दिनों जोरों पर है और हो सकता है कि उद्धव ठाकरे की सरकार को गिराने का ये खेल शुरू हो चुका है और कमल ऑपरेशन शुरू हो चुका है। लेकिन वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं था। इससे भारतीय जनता पार्टी के एक वरिष्ठ नेता और राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी खुद ने नकार दिया। इसके बाद उद्धव ठाकरे पर संकट को देखते हुए उद्धव ने खुद ही मोदी को फोन लगा डाला। फोन लगाकर उन्हें सबसे अवगत कराया। पूरी बात बताने के बाद उद्धव ठाकरे को नरेंद्र मोदी ने आश्वासन दिया कि आप चिंता न करें, सरकार आपकी ही रहेगी और साथ ही साथ आपके चुनाव या फिर आपको सदस्य घोषित कर दिया जाएगा। दरअसल आपको बता दें, कुछ हफ्ते पहले, आज से करीब तीन हफ्ते पहले प्रस्ताव पर प्रस्ताव भेजने शुरू किए गए। ये प्रस्ताव थे उद्धव ठाकरे को एमएलसी मनोनीत करने के। प्रस्ताव पर कोई भी प्रतिक्रिया राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी नहीं दे रहे थे। यहां से ऐसा लग रहा था कि उद्धव ठाकरे की सरकार को गिराने का पुरजोर लगाकर एक कार्य शुरू किया जा चुका है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। लेकिन फिर भी उद्धव ठाकरे और नरेंद्र मोदी यानी कि भाजपा और शिवसेना दोनों के बीच गठबंधन की बातें फिर शुरू हो चुकी है। शुरू क्यों हो चुकी है यह भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप कमेंट में बताइए कि आपके हिसाब से कौन सी पार्टी बेस्ट गवर्नमेंट है महाराष्ट्र में और किस पार्टी की बदौलत महाराष्ट्र में विकास हुआ है। तो आप ये कमेंट में बताते जाइए। साथ इस वीडियो को लाइक करें, हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आगे भी ऐसे ही वीडियोज सबसे पहले देखने को मिल सके। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं इन सब बातों के बारे में विस्तार से। तो जब नरेंद्र मोदी को फोन लगाया गया तो उसके दो दिनों बाद ही चुनाव के प्रस्ताव पर प्रस्ताव भेजे गए। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने खुद चुनाव आयोग को कहा कि सदस्यों यानी कि नौ सदस्य के लिए चुनाव कराया जाए। इस पर चुनाव आयोग ने प्रतिक्रिया देते हुए इसके लिए एक डेट निकाली और ये डेट है 21 मई की। फिलहाल 17 मई तक लॉकडाउन लग चुका है, आगे भी बढ़ सकता है, ऐसा कोई भी अभी संभव नहीं है कि इसे लॉकडाउन को खत्म ही किया जाए। 21 मई तो चुनाव होंगे, लेकिन चुनाव होने अभी भी पक्के नहीं है कि चुनाव होंगे ही होंगे, हो सकता है कि चुनाव ना हो। ऐसे में संकट यह है कि 27 मई बहुत नज़दीक है, एक महीने का समय भी नहीं है। अगर उद्धव ठाकरे सदस्य नहीं बन पाते हैं तो उन्हें जबरन मुख्यमंत्री के पद से बर्खास्त कर दिया जाएगा, क्योंकि संविधान एक सौ चौसठ चार के तहत ये कहा गया है कि कोई भी मुख्यमंत्री जब तक मुख्यमंत्री नहीं रहता छः महीनों के बाद, जब तक कि कोई विधायक ना हो या फिर किसी भी सदन का सदस्य ना हो। और उद्धव ठाकरे भी कुछ इसी श्रेणी में आते हैं और इसी वजह से उनकी सरकार जाने का खतरा अभी भी उनके ऊपर मंडरा रहा है। नौ सीटों पर चुनाव होंगे, उससे पहले नरेंद्र मोदी से बात करके उद्धव ठाकरे ने दर्शा दिया है कि अभी भी बीजेपी और शिवसेना का गठबंधन पूरी तरीके से नहीं टूटा है। आखिर टूटे ही क्यों? दोनों हिंदुत्ववादी पार्टी है और हिंदुत्ववादी पार्टी दोनों मिल सकती है एक बार फिर से, क्योंकि अभी एनपीआर बाकी है, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, जिसके लिए उद्धव ठाकरे ने एक बयान दिया था पहले और ऐलान किया था कि एक मई से ही, मई के शुरुआत से ही एनपीआर की जो जनगणना है वो शुरू कर दी जाएगी। फिलहाल लॉकडाउन है इसीलिए अब भी नहीं की जाएगी, लेकिन हिंदुत्व पार्टी होने के नाते उद्धव ठाकरे ने यह फैसला लिया था और आगे भी इस फैसले को ले सकते हैं। तो यहाँ पर एक गठबंधन टूटने की बात भी सामने आ जाती है। अगर ऐसा होता है तो फिर भाजपा शिवसेना वापस गठबंधन कर सकती है। शिवसेना ने भाजपा को धोखा दिया था उस समय बागी होकर, क्योंकि दोनों ही आधी आधी सीटों पर लड़े थे और ऐसे में भाजपा पूरी सीटों पर कैसे ही जीत सकती थी। उतनी ही सीटों पर लड़ी थी जिससे कि बहुमत प्राप्त हो सके, इससे ज़्यादा सीटों पर नहीं लड़ी थी। और इसी वजह से शिवसेना ने अपनी मनमानी की और वो मुख्यमंत्री के पद के लिए इतनी बिलबिला उठी कि वो अपनी विपक्ष वाली पार्टियों के साथ जाकर घुल मिल गई। वहां पर एमवीए महाविकास आघाड़ी गठबंधन किया गया और उसके बाद सरकार बना दी गई। तो इस प्रकार से वीडियो था जहां पर आपको बताना था कि किस प्रकार से वापस गठबंधन हो सकता है और किस प्रकार से उद्धव की सरकार अभी फिलहाल बच गई है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।